So now Gland Pharma Limited अब देखिए बारह सौ इकतीस रुपए का प्राइस है और यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर सवाल है कि Gland Mark sorry Gland Pharma Limited के अंदर क्या किया जाए। यहाँ पर क्वेश्चन बहुत है because यहाँ पर यहाँ पर ना लॉसेस जो है रिटेल इन्वेस्टर के वो बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट यहाँ पर बयालीस सौ रुपए के लेवल आसपास से यहाँ पर जो है ना इन लेवल से ये स्टॉक ठंडा पड़ता हुआ नजर आया। बयालीस सौ से बारह सौ इकतीस यहाँ पर लॉसेस जो है वो ऑलमोस्ट अगर हम बात करें तो सेवेंटी परसेंट से अबव होंगे। और अगर हम देखें यहाँ पर तो हमारी लास्ट टाइम जो बात हुई थी, आपकी जब क्वेरी आई थी, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट वो लेवल था सत्रह सौ के आसपास का या अठारह सौ के आसपास का। उस वक्त ये नई लिस्टिंग थी और गिरता जा रहा था ये स्टॉक। और मैंने आपसे कहा था कि अगर ये लेवल और गया तो फिर यहाँ पर जो है ना तेज गिरावट होगी, कहीं ना कहीं ऐसा ही होता हुआ नजर आए। पिछली बार भी एक क्वेरी थी, उस वक्त भी लॉसेस यहाँ पर और अभी भी लॉसेस यहाँ पर बने हुए हैं रिटेल इन्वेस्टर्स के। तो यहाँ पर क्या किया जाए और ये लॉसेस हुए क्यों हैं, सबसे पहली बात है ये लॉस क्यों आपको हो रहा है ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आईपीओ के बाद तो यहाँ पर जो है ना एक अच्छी खासी रैली दिखी थी मार्केट में। एक्चुअल में आईपीओ जो आए हैं ना उन सबके अंदर रैली दिखी है, एक अच्छा खासा यहाँ पर जो है ना उछाल देखने को मिला है। लेकिन उसके बाद जो गिरावट हुई है, आप एक एक स्टॉक उठा के देखिए आईपीओ का, वो सारे स्टॉक्स जो है ना वो धाराशाही हैं इस वक्त। तो क्या हुआ है जरा ये चेक कर लेते हैं। तो इस वक्त मार्केट कैप जो है ना वो बीस हजार दो सौ अठहत्तर करोड़ है। अब यहां से अगर हम ये चुन लें कि चार गुना अगर हम कर दीजिए, फोर टाइम यहां पर कर दीजिए, क्योंकि आपका प्राइस ऑलमोस्ट यहां पर जो है ना राउंड फिगर में लें तो 3.8 टाइम्स यहाँ पर जो है ना इस प्राइस से, अभी का जो करंट प्राइस है बारह सौ इकतीस का, उसमें अगर देखें 3.5 टाइम टू 3.6 टाइम्स यहाँ पर जो है ना आपका मल्टीपल पे वर्क कर रहा था ये स्टॉक, यानी चार हज़ार दो सौ, चार हज़ार तीन सौ के आसपास। मैं मान के चल चल चलिए ठीक है three point five, three point five time ही कर देते हैं। ऑलमोस्ट आपका जो है ना वो आपका मार्केट कैप निकलता है कुछ सत्तर हजार करोड़ के आसपास का, सत्तर हजार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। यहां पर सबसे पहली बात तो रिटेल इन्वेस्टर को यह देखना चाहिए कि सत्तर हजार करोड़ का जो मार्केट कैप पर बैठी है कंपनी, क्या वो जस्टिफाई करती है या नहीं करती है। क्योंकि अभी जो मैं देख रहा हूं उस हिसाब से यहां पर जो है ना अभी जो लगता है वो इस हिसाब से लगता है कि बहुत ज्यादा महंगी थी कंपनी, बहुत उच्चतम स्तरों पर ले जाएगी, वहां पर डंप किया गया और अब यहां पर जो है ना इन लेवल्स पर मिल रही है और अब ठंडे पड़ चुके हैं वो वैल्यूएशन। तो जो सत्तर हजार करोड़ की एक वैल्यूएशन मिल रही थी इसे, वो क्यों मिल रही थी ये भी जरा चेक करिए। लेकिन ये वैल्यूएशन जो है ना वो बहुत बहुत महंगी थी। जिस तरीके से आपने जोमेटो में देखिए किस तरीके से वैल्यूएशन जो हायर थी, पेटीएम में देखिए किस तरीके से वैल्यूएशन हायर थी, आपका पॉलिसी बाजार में देखिए किस तरीके से, पेटीएम का आपको पता ही होगा डेढ़ लाख करोड़ का मार्केट कैप था, सिंगल पहले दिन ही गिरती हुई चली गई, आज किस प्राइस पर है। तो यहाँ पर सेल्स की बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट अगर हम देखें जून दो हज़ार इक्कीस से उठाइए इसको, और जून दो हज़ार इक्कीस में ग्यारह सौ चौवन करोड़ की नेट सेल थी। उसके बाद एक हज़ार अस्सी, वन थाउजेंड सिक्सटी थ्री, वापस one thousand one hundred three मार्च 2022 में। उसके बाद एक साल बाद जून 2021 से जून 2022 का अगर देखेंगे तो 857 करोड़ की नेट सेल। उसके बाद फिर से सुधार 1048 और इसके बाद दिसंबर जो अभी लेटेस्ट 2022 का यानी कि Q3 आपका आया था तो 926 करोड़ की नेट सेल थी, 642 करोड़ का एक्सपेंस था। काट कूट कर अगर आप देखेंगे तो बिना टैक्स के अभी ना आप देखेंगे तो यहाँ पर 284, तो ऑलमोस्ट अगर यहाँ से आप देखेंगे ना तो कुछ करके नहीं दिखाया है। कोई भी ऐसा क्वार्टर नहीं है जून 2021 के बाद, कोई एक ऐसा सिंगल क्वार्टर नहीं है जिसने जून 2021 की नेट सेल जो है ना उसको क्रॉस करके ऊपर गया हो। और आप बात करते हैं कि सत्तर हजार करोड़ की वैल्यूएशन इस प्राइस पॉइंट पर, ये यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मार्केट के अंदर ऐसा छलावा यहाँ पर किया गया। और एक कंपनी नहीं है, मार्केट में अनेकों कंपनी है जिनके अंदर ये सारी चीजें चली हैं। तो आप एक अकेले नहीं है, बहुत बहुत रिटेल इन्वेस्टर है जो कि ऐसी कंपनियों के अंदर फंस गया था उस वक्त। और नेट सेल में कुछ भी ऐसा नहीं है। आप देखिए इस प्राइस पर, इस नेट सेल ऐसे नंबर्स पर आपको दस हजार बीस हजार करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी ही मिलेगी, इससे ज्यादा तो बिल्कुल नहीं। दस हजार बीस हजार करोड़ तो बहुत बहुत ज्यादा। अभी तो फार्मा की हालत बहुत खराब चली है, लेकिन इतनी ज्यादा पूरे साल की नेट सेल नहीं बैठती है कि आपका सत्तर हजार करोड़ का मार्केट कैप उस वक्त जस्टिफाई करता ही है। इसीलिए यहाँ पर जो है ना प्रॉब्लम बढ़ी, वो प्रॉब्लम की वजह से वो स्टॉक प्राइस जो है ना वो करेक्ट होता हुआ दिखा है। आपके मार्जिन्स की अगर बात करोगे, हाईएस्ट मार्जिन था 38% इस वक्त आपका ना, इस वक्त आपका Q4 आने वाला है। Q3 के अगर देखेंगे दिसंबर 2022 के 31% पर ऑपरेटिंग मार्जिन जो है ना वो आपका क्लॉक कर रहा है, 38% से 31%। तो कुछ भी यहाँ पर जो ऐसा कुछ भी नहीं दिखा है कि इस कंपनी के अंदर ना एक उछाल दिख रही हो इनके नंबर्स में, इसके बैलेंस शीट में, ऐसा कुछ भी नहीं है। सारी की सारी चीज़ें डाउन ही जा रही हैं। और gland pharma का ना आपका डेप्टर डेज जो है ना वो ठीक है, वो ओके है, बट आपका इन्वेंट्री डेज ना वो ठीक नहीं है। लेकिन इन्वेंट्री डेज में आपका gland pharma सुधार कर रहा है। कभी इसका 283 इन्वेंट्री डेज था जो कि घटकर 205 हो गया है। ऑलमोस्ट जब ये 100 के डाउन ले आएंगे तब जाकर यहाँ पर कुछ बात बनेगी, तब जाकर यहाँ पर जो अच्छा रहेगा। एक एवरेज अगर देखें तो 50 के आसपास इन्वेंट्री डेज होने चाहिए, लेकिन इसमें 205 है। लेकिन सुधार लगातार हो रहा है, इस पर ध्यान दीजिएगा इन्वेंट्री डेज में, यानी कि आपके गोडाउन से आपका माल कितने दिनों में निकल जाता है बाहर बिकने के लिए, ये है इन्वेंट्री डेज। और आपका यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो मार्च 2023 का यहाँ पर पैटर्न आ चुका है, उस हिसाब से पता चल रहा है कि एफ I S ने अपनी ऑलमोस्ट सारी की सारी स्टेक हटा दी है। अगर आप देखें मार्च 2022 से देखिए आप, यहाँ पर कितना था 10.72, परसेंट। मार्च 2021 में 11.87 परसेंट की स्टेक थी एफआईएस की, जो कि घटकर इस वक्त 4.33 परसेंट रह गई है। एफआईआईज ने अच्छा खासा माल बेच दिया है इस कंपनी के अंदर। डीआईआईज ने आकर उस सारा माल को ऑब्जर्व कर लिया है, एब्जॉर्ब कर लिया है और वो पूरा का पूरा माल जो है ना वो खरीद लिया है। 23.23 परसेंट इस वक्त है और अगर आप देखें मार्च 2021 का तो 11.25 25 परसेंट से बढ़कर डीआईआईज इस वक्त 23.23 परसेंट पर आ चुके हैं, जो कि सबसे हाईएस्ट। तो डीआईआईज की तरफ से अच्छी खबर है, एफआईएस की तरफ से अच्छी खबर नहीं है। एंड सेकंड लास्ट यहाँ पर ना आपका म्यूचुअल फंड होल्डिंग जरा देखिए तो आपका म्यूचुअल फंड होल्डिंग यहाँ पर बहुत है, यही तो डीआईआईज है। तो ये ना अपने लगातार हर टाइम हर क्वार्टर में अपनी होल्डिंग जो है ना वो इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके बढ़ा ही रहे हैं। 30 करोड़ 40 करोड़ की खरीदारी यहाँ पर लगातार होती ही रहती है। तो यहाँ पर म्यूचुअल फंड वाले बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, हो सकता है ये एवरेज कर रहे हैं वो अपना, ये भी एक बड़ी बात। तो यहाँ पर कुल मिलाकर म्यूचुअल फंड वाले जो हैं वो यहाँ पर एवरेज कर रहे हैं, वो सॉरी यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं, अपनी होल्डिंग जो है ना वो बढ़ा रहे हैं। आप फरवरी से मार्च वाला देखिए तो आपको पता चल जाएगा। तो देखिए फंडामेंटली अगर मैं देखूं इस स्टॉक को तो मुझे इसमें कुछ नहीं दिखता। ये साल का चार हज़ार करोड़, चार हज़ार चार सौ करोड़ के आसपास का पूरा साल का इनका नेट सेल है। अगर मैं इसकी जगह देखूंगा तो मैं औरोबिंदो फार्मा को देखूंगा। औरोबिंदो फार्मा उसको मैं क्यों देखूंगा, इनका मार्केट कैप है बीस हजार करोड़, औरोबिंदो का तैंतीस हजार करोड़, लेकिन यहां पर gland pharma का टोटल नेट सेल है अगर आप देखोगे तो साढ़े चार हजार करोड़ के आसपास। औरोबिंदो का चौबीस हजार करोड़ रुपए का नेट सेल है, ढाई हजार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है। तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर जो आप प्रॉफिट देख रहे हैं ना उसके आज 50 परसेंट इनका जितना नेट सेल है उसका तो 50 परसेंट यहाँ पर जो प्रॉफिट कमा रही है वो कंपनी, और उसका मार्केट कैप उसकी वैल्यूएशन gland pharma के आसपास ही है। तो ऑब्वियस सी बात है मैं ग्लैंड को नहीं, मैं देखूंगा भैया औरोबिंदो फार्मा को, क्योंकि वहां पर ज़्यादा चांसेस है उसकी अर्निंग जो है ना वो सुपर है, ठीक है ना, उसका प्रॉफिट जो है वो सुपर है और वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। चौबीस हज़ार करोड़ की अर्निंग है उसकी और भाई उस पर तैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो मैं उधर की तरफ देखूंगा कंपेयर टू gland pharma. तो ये तो मेरा अगर एक फंडामेंटली व्यू देखूं तो मेरा यही बनता है। तो नए इन्वेस्टर, मैं तो यही कहूँगा न्यू इन्वेस्टर जो है ना वो gland pharma की जगह औरोबिंदो पर रिसर्च करिए, ज़्यादा बेहतर है। gland pharma पर भी अगर आप देखें ना, दोनों कंपेयर करोगे तो आपको दिखेगा कि औरोबिंदो कई मायने में वो ज़्यादा बेहतर है। हाँ, हालांकि पेटेंट अगर इनके पास कोई ऐसा है जो कि उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है मार्केट के अंदर, कोई एक ऐसी दवाई है और उसको इन्होंने पेटेंट ले रखा है gland pharma ने, और वो दवाई की जो डिमांड है वो मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा है, तो फिर एक यहाँ पर जो है ना आती है बात कि हाँ भैया इस दवाई की सेलिंग ज़्यादा है, इस दवाई से अर्निंग इनको ज़्यादा है और यहाँ पर इनके पास पेटेंट है तो इनके अलावा कोई बेच ही नहीं पाया, तब तो ये स्टॉक ठीक लगता है भाई, ठीक है भाई हम एडजस्ट कर लेंगे इतनी वैल्यूएशन पे।
अदरवाइज मेरे पास यहाँ पर ना एक नया निवेश के लिए यहाँ पर gland pharma मुझे समझ में नहीं आता, मैं देखूंगा औरबिंदो को। और पुराने लोग बेचारे क्या, हर स्टॉक जो नए आईपीओज आए हैं उसके अंदर टोपी सी पहनाई गई है, तो कहीं ना कहीं इनकर भी यहाँ पर जो है ना इस स्टॉक में भी लगता है कि टोपी पहना दी गई है। अब उसका कर क्या सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ना एक ट्रेंड लाइन आपको दिख रही है, ये ट्रेंड लाइन है एक हज़ार पच्चीस, एक हज़ार पच्चीस का लेवल अगर इस स्टॉक के अंदर ब्रीच हो गया तो फिर बहुत कठिनाई होगी इस स्टॉक के अंदर, ध्यान रखिएगा। पॉसिबल है कि कठिनाइयाँ बढ़े, ये यहाँ पर दिखता है, क्योंकि यहाँ पर ना डबल बॉटम जैसा यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा हुआ है। अगर ये वो लेवल अगर ब्रीच कर देगा 1025 के आसपास का, ये ट्रेंड लाइन का लेवल है ना कि वो डबल बॉटम का, ठीक है ना, ये ट्रेंड लाइन का लेवल है। तो अभी ना वो डबल बॉटम जैसा दिख रहा है, वो अप एंड डाउन है थोड़ा सा, लेकिन वो थोड़ा सा पैटर्न अपना वही बैठता है। तो 1025 अगर इसके अंदर गया तो फिर यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा मुश्किलें इस स्टॉक के अंदर लगती हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि नए जो इन्वेस्टर्स हैं और gland pharma की तरफ देख रहे हैं, कोई ऐसी वजह नहीं है, इससे बढ़िया आप रिसर्च कर लो। अगर कोई पेटेंट है इनके पास तो फिर इसके अंदर एंट्री करिए, अदरवाइज कोई एंट्री की जगह नहीं है। आप औरबिंदो की तरफ थोड़ा सा रिसर्च करो, आपको उधर कहीं ना कहीं पैसा ज़्यादा बनता हुआ दिख सकता है कंपेयर टू gland pharma, तो वहाँ ज़्यादा पैसा हो सकता है इसके कंपैरिजन, तो उधर देखिए। और pharma stocks का तो वैसे भी हाल बहुत ख़राब है, तो आप उसमें आप देख सकते हैं, तो आप तब तक रिसर्च करिए। सो उम्मीद है आपको gland pharma के ऊपर समझ में आया हो कि चल क्या रहा है। आप अपने एडवाइज़र जो है उनसे भी राय राय लें, या ब्रोकर हैं उनसे भी अगर आप एक बार एडवाइस ले लें इसके ऊपर ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको इस वीडियो को प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।